Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो गाइज आज के वीडियो में हम इंस्टॉल करने वाले हैं flat bed tow truck इस मॉड को। तो गाइज यहाँ पे हम दो mods को यहाँ पर मैं लेकर आया हूँ आपके लिए। तो पहला है हमारा M T L flat bed tow truck और सेकंड है हमारा Freightliner M two crew cab flat bed. तो गाइज ये दो फ्लैट बेड ट्रक है। तो इन ट्रक्स के साथ आपको मिलते हैं टो विंच। तो, तो गाइज यहाँ पर टो विंच होती है जिससे आप अपनी कार को फ्लैट बेड पर पुल कर सकते हो और फ्लैट बोर्ड पर आप आपकी कार को कैरी करके लेके जा सकते हो गाइज। तो इस तरीके से बेहतरीन दोनों ट्रक्स आपको मिलते हैं। तो गाइज सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपके क्रैक्ड और पेड दोनों भी गेम वर्जन्स पर वर्क करता है। तो ये सारे वर्जन्स पर सपोर्टेबल है। तो इसको मैंने क्रैक्ड और पेड दोनों भी पर टेस्ट किया है और ये बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है गाइस। तो पहला है हमारा M T L flat bed tow truck. तो देखिए इस तरीके का tow truck आपको आएगा। तो आप इस तरीके से आपकी व्हीकल को कैरी करके लेके जा सकते हो। तो यहाँ पर आपको टो विंच मिलती है। तो देखिए इस तरीके से फ्लैट बोर्ड डाउन होता है और डाउन करने के बाद तो वहाँ पर एक पॉइंट क्रिएट होता है। तो उस पॉइंट पर आपको व्हीकल को पार्क करना है, फिर वहाँ से आप अपनी कार को टो विंच कर सकते हो। तो गाइज इस वीडियो में आपको मैं दोनों ट्रक को कैसे इंस्टॉल करते हो बता रहा हूँ। तो आप दोनों में से एक ट्रक को इंस्टॉल कर सकते हो या फिर आप दोनों को भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर मैंने दोनों भी ट्रक्स को एक साथ इंस्टॉल किया तो मुझे M, हमारा M T L Freightliner M two cab में थोड़ा सा ग्लिच नजर आया। जैसे हम इसका फ्लैट बोर्ड डाउन करते हैं तो वहाँ पर एक पॉइंट रेडी हो जाता है जहाँ पर आपके व्हीकल को आपको पार्क करना होता है। वहां से आप अपनी कार को tow कर सकते हो। उस पॉइंट पर जैसे हमारी कार जा रही थी तो वो हाइड शो हाइड शो हो रहा था। तो इस तरीके का ग्लिच मुझे नजर आया। लेकिन मैंने इस ट्रक को सिंगल इंस्टॉल करके ट्राई किया तो ऐसा ग्लिच मुझे नहीं आ रहा था। तो गाइज अगर आप ये दोनों ट्रक को साथ में इंस्टॉल करते हो तो इस तरीके का ग्लिच आपको आ सकता है। लेकिन जो फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट है वो परफेक्टली वर्क कर रही है। तो अगर आप दोनों भी ट्रक को साथ में इंस्टॉल करते हो तो आपकी फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट परफेक्टली वर्क करेगी। लेकिन आपका जो पॉइंट आता है जहाँ से आप अपनी कार को tow करते हो वो हाइड शो हाइड शो का इशू आपको आ सकता है यहाँ पर। तो मुझे तो ऐसा इशू आया था गाइज। तो आप ये दोनों भी ट्रक को साथ में इंस्टॉल कर सकते हो या फिर दोनों में से एक ट्रक को आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो देखिए दोनों भी बेहतरीन ट्रक है। तो ये हमारा फ्राइट लाइनर ट्रक है। देखिए तो देखिए इस तरह का ट्रक है ये। तो देखिए ये विंच आती है। तो आपकी बढ़िया सी स्पोर्ट्स कार हो तो आप इसे tow करके लेके जा सकते हो। देखिए तो ये ट्रक भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। और ये हमारा M T L flat bed, देखिए इस तरीके का ये ट्रक है। तो देखिए इस तरीके से आपकी व्हीकल को आप tow कर सकते हो। तो गाइज दोनों भी बेहतरीन ट्रक्स है। तो आपको जो भी ट्रक इसमें से पसंद आया आप उसे इंस्टॉल कर सकते हो गाइज। तो गाइज चलिए फटाफट से जानते हैं हम इस ट्रक को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और क्या स्टेप्स रिक्वायर्ड है। तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर ये रहे हमारे Installation के स्टेप्स यहाँ पर। तो ये दोनों भी ट्रक को हम एड ऑन वे से इंस्टॉल करने वाले हैं, यानी कि हम इन ट्रक्स को ऐड करने वाले हैं हमारे गेम में। हम इन ट्रक्स को रिप्लेस नहीं कर रहे, हमारी कोई भी व्हीकल पहले से प्रेजेंट है हमारे गेम में उसके साथ हम इन दोनों भी ट्रक्स को ऐड कर रहे हैं गाइज।
तो सबसे पहली बात, ये सारे गेम वर्जन्स पर वर्क करता है। तो अगर आपके पास क्रैक्ड हो या पेड हो तो ये दोनों भी गेम वर्जन्स पर ये मॉड बिल्कुल सही तरीके से वर्क करता है। ये मेरे जी टी ए फाइव की गेम वर्जन्स, तो पहला मेरा क्रैक्ड वर्जन और सेकंड है मेरा पेड वर्जन। तो इन दोनों भी वर्जन्स इस मॉड को मैंने टेस्ट किया है और ये हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है। तो गाइज ये रहे हमारे फीचर्स। तो पहला है हमारा M T L flat bed tow truck. तो यहाँ पर देखिए आपको एक फ्लैट बेड मिलेगा, उस फ्लैट बेड पर आप व्हीकल्स को अटैच कर सकते हो। जब भी आप कार चलाओगे तो आपकी कार फॉल नहीं होगी क्योंकि वो परफेक्टली अटैच होती है आपके फ्लैट बेड पर। आपको डायल्स मिलते हैं, ब्रेकेबल विंडोज़ मिलते हैं, हैंड्स ऑन स्टीयरिंग व्हील मिलती है, लाइट बार मिलता है, लीवरेज मिलती है आपको, अलग अलग ऑप्शंस लीवरेज मिलेगी इस ट्रक में, और टो विंच मिलती है जिससे आप आपकी कार को टो कर सकते हो फ्लैट बेड पर। तो गाइस सेकंड है हमारा Freightliner M two crew cab flat bed. तो चलिए जानते हैं इसके फीचर्स। तो इस मॉड में आपको मिलता है dials, hands on wheel, H Q dashboard, engine and under carriage. उसके बाद में आपको देखिए वर्किंग एंड फंक्शनल बेड मिल जाएगा, इंटीरियर एमिसिव्स मिल जाते हैं, डर्ट मैप मिलता है आपको, टेम्पलेटेड है। उसके बाद में लीवर ही सपोर्टेड है, ये ब्रेकेबल विंडोज मिलते हैं और करेक्ट कोलिजन। तो गाइज ये रहे हमारे दोनों भी ट्रक्स। तो इन दोनों भी ट्रक्स को हम इंस्टॉल करने वाले हमारी जी टी ए फाइव की गेम में। तो गाइज चलिए बढ़ते हैं रिक्वायरमेंट्स की तरफ। तो सबसे पहले हमें लगने वाला है जी टी ए फाइव का एक मॉड बेस सेटअप लगने वाला है। तो गाइज उसके लिए आपको इंस्टॉल करना है latest script hook, latest script hook dot net. आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है ओपन आईवी। आपको क्रिएट करना है एक mods का फोल्डर ताकि हम जो भी चेंजेस करने वाले वो mods के फोल्डर में करने वाले, ताकि हमारी जो गेम की मेन फाइल्स है वो सेफ रहेगी। तो गाइज उसके बाद में हमें लगने वाला है स्क्रिप्ट्स का फोल्डर। तो हमें एक स्क्रिप्ट्स का फोल्डर क्रिएट करना है ताकि हमारी जो फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट्स है वो हम उस स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में करने वाले इंस्टॉल। उसके बाद में हमें लगने वाला नेटिव you आई और हमें लगने वाला है मेन्यू ट्रेनर। तो मेन्यू ट्रेनर से हम इन दोनों भी ट्रक्स को करने वाले हैं स्पॉन। तो गाइज अगर आप नए हो, आपने ये बेस सेटअप नहीं किया अभी तक mods installation के लिए, तो आपको मेरा how to install Fortuner mod भी देखना है। जिन्होंने इन स्टेप्स को पहले से ही कंप्लीट किया है, पहले से ये स्टेप्स को परफॉर्म किया है, आपका मॉड सेटअप रेडी है, तो आपको डायरेक्टली बढ़ना है स्टेप टू में। और जो लोग नए हैं, जिन्होंने ये मॉड का सेटअप अभी तक नहीं किया है, उनको मेरा how to install Fortuner mod video देखना है। तो गाइज आप देख सकते हो ये मेरा how to install Fortuner mod video. तो देखिए इसके डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने आपको बताया आपको ओपन आईवी कैसे इंस्टॉल करना है, native U I, script hook, script hook dot net, menu trainer. तो इन सारी स्टेप्स को यहाँ पर मैंने डिटेल में कवर किया है। तो अभी तक आपने मॉड का सेटअप नहीं किया है तो गाइज आप ये मेरा वीडियो देख लेना। तो इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस लिंक पर जाना और इन सारी स्टेप्स को परफॉर्म करना। तो ये सारी स्टेप्स परफॉर्म होती है, आपका स्टेप वन हो जाएगा कंप्लीट और आपको बढ़ना है स्टेप टू में। तो स्टेप टू में हम इंस्टॉल करने वाले विजुअल स्टूडियो टू थाउजेंड फिफ्टीन और Microsoft dot net framework four point five. Guys ये फ्रेमवर्क्स इंस्टॉल होते हैं, आपको बढ़ना है स्टेप थ्री में, जहां पर हम इंस्टॉल करने वाले ये दोनों भी ट्रक्स के एड ऑन मॉड को।
और लास्ट फाइनली हमें लगने वाली है फ्लैट बेड स्क्रिप्ट। तो ये roll back flat bed script है जिससे आपके जो ट्रक के फ्लैट बेड है वो वर्क करेंगे। अगर आप ये फ्लैट बेड स्क्रिप्ट को इंस्टॉल नहीं करोगे तो आपका जो कार tow का प्रोसेस है, आपकी जो कार tow की स्क्रिप्ट है वो आपकी इंस्टॉल नहीं होगी और आप अपनी कार को tow नहीं कर सकते हो। तो आपकी कार को tow करने के लिए आपको जो फंक्शनलिटी लगने वाली है वो आपको ये फ्लैट बेड स्क्रिप्ट से मिलने वाली है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे इस मॉड Installation में। तो इस फ्लैट बेड स्क्रिप्ट से ही आपकी जो फ्लैट बेड है वो वर्क करेंगे और आपकी कार को आप tow कर सकते हो। तो गाइस चलिए फटाफट से डाउनलोड करते हैं सारे mods को। तो अगर आपको मॉड सेटअप करना है तो आपको मेरा how to install Fortuner mod video देखना है। उसके बाद गाइज ये हमारा विजुअल स्टूडियो टू थाउजेंड फिफ्टीन, तो हम इसे कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर आपको पीसी का आपका बीट चेक करना है, तो आपका सिक्सटी फोर या एटी सिक्स बीट है, तो उस हिसाब से आपको इसे डाउनलोड करना है। तो मेरा सिक्सटी फोर बीट है तो मैं करूँगा सिक्सटी फोर बीट को डाउनलोड। तो यहाँ पर देखिए ये डाउनलोड हो जाएगा। तो हमने ये विजुअल स्टूडियो टू थाउजेंड फिफ्टीन को कर लिया है डाउनलोड। तो गाइज ये रहा हमारा dot net framework four point five, तो हम इसे कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर। तो इस पर मैं क्लिक करूंगा तो ये भी हो जाएगा डाउनलोड। उसके बाद में गाइज हम बढ़ेंगे यहाँ पर, देखिए ये हमारे M T L flat bed tow truck, तो इसकी ये फाइल है, तो ये लेटेस्ट फाइल है, तो इसको मैं कर लूँगा डाउनलोड यहाँ पर। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और ये हमारी एड ऑन फाइल भी हो जाएगी डाउनलोड। उसके बाद में देखिए हमारा ये है Freightliner M two crew cab flat bed truck, तो इसकी भी एड ऑन फाइल को हम कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर। तो देखिए ये लेटेस्ट फाइल है, तो हम इसे भी कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो ये भी हो जाएगी डाउनलोड। और गाइज हमारी ये है इंपॉर्टेंट स्क्रिप्ट, तो आपके फ्लैट बेड को वर्क करने के लिए हमें लगने वाली है roll back flat bed script. देखिए तो इसे भी हम कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर, तो ये भी हो जाएगी डाउनलोड। तो गाइज हमने यहाँ पर सारे mods को कर दिया है डाउनलोड। तो बढ़ते हैं Installation स्टेप्स की तरफ। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट साइड में ओपन है हमारी डाउनलोडेड mods की फाइल, तो इन सारी mods फाइल को हमने कर दिया है डाउनलोड। और राइट साइड में ओपन है हमारा ओपन आईवी, तो ये हमेशा एडिट मोड में होना बहुत ज़रूरी है। तो गाइज ये हमारे दोनों भी एड ऑन ट्रक्स, तो इन ट्रक्स को हमने यहाँ पे डाउनलोड कर दिया है। ये हमारी फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट है और ये हमारा dot net framework four point five point two और ये है विजुअल स्टूडियो टू थाउजेंड फिफ्टीन। तो गाइज चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा Installation का प्रोसेस। तो स्टेप वन के लिए आपको मेरा how to install Fortuner mod भी देखना है और एक मॉड Installation का बेस सेटअप क्रिएट करना है। और ये बेस सेटअप क्रिएट होते ही आपको बढ़ना है स्टेप टू में। तो स्टेप टू में हम सबसे पहले इंस्टॉल करने वाले विजुअल स्टूडियो टू थाउजेंड फिफ्टीन। तो गाइज ये हमारा विजुअल स्टूडियो टू थाउजेंड फिफ्टीन, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा। तो देखिए तो इस पर ये एग्री करूँगा और इसे करूँगा इंस्टॉल। तो ये मेरे पास पहले से अवेलेबल है, इसीलिए मुझे मैसेज आ रहा है। तो अगर ये आपके पास पहले से अवेलेबल नहीं होगा तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। तो इसे मैं क्लोज कर दूंगा। तो गाइज चलिए हम इंस्टॉल करने वाले हैं dot net framework four point five point two. तो इस मॉड को परफेक्टली वर्क करने के लिए आपको जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो है dot net framework four point five point two. तो अगर आपके पास इससे हायर वर्जन होगा तो भी उस पर ये वर्क करेगी, लेकिन जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो है dot net framework four point five point two. तो चलिए इसे कर लेंगे इंस्टॉल। तो ये हमारी dot net framework four point five point two, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, ओके।
तो देखिए dot net framework four point five point two और later update is already install on this computer. तो ये मेरे पास पहले से इंस्टॉल्ड है, इसलिए मुझे ये मैसेज आ रहा है। तो अगर आपके पास ये इंस्टॉल नहीं होगा तो गाइज आप इसे इंस्टॉल कर लेना। तो गाइज यहाँ पर हमारी स्टेप टू हो चुकी है डन। तो हम बढ़ेंगे स्टेप थ्री में, जहाँ पर हम ये दोनों भी एड ऑन ट्रक्स को करने वाले इंस्टॉल। तो सबसे पहले हम M T L flat bed tow truck को करेंगे इंस्टॉल, उसके बाद में हम Freightliner को करेंगे इंस्टॉल। तो गाइज यहाँ पर हमें एड ऑन फाइल्स को इंस्टॉल करना है। यहाँ पर सबसे पहले हमें एड ऑन फाइल्स को ऐड करना है, उसके बाद में उन एड ऑन फाइल्स की लिंकिंग का प्रोसेस करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं इंस्टॉलेशन का प्रोसेस। तो देखिए ये हमारा M T L flat bed, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए आपको एड ऑन और रिप्लेस ये फोल्डर मिलता है। तो आपको जाना है एड ऑन में, क्योंकि हम ये ट्रक को ऐड करने वाले हैं हमारी गेम में। तो मैं जी टी ए फाइव में जाऊँगा, यहाँ पर अपडेट में जाऊँगा, X sixty four D L C packs, और देखिए आपको ये फ्लैट बेड थ्री का ये फोल्डर मिलता है। तो इस फोल्डर में हमारे M T L flat bed की फाइल्स प्रेजेंट है। तो इस फाइल को हम करेंगे कॉपी पेस्ट। तो गाइज उसके लिए हमें जाना है mods में, अपडेट में, X sixty four D L C packs में। तो डी एल सी पैक्स में मैं इस इस फाइल को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। तो देखिए हमारी ये फ्लैट बेड की फाइल आ गई है। तो देखिए ये एड ऑन फाइल है हमारी, अगर आप देखोगे तो देखिए तो ये हमारी फ्लैट बेड की फाइल है। तो देखिए हमारा ट्रक है, तो ये ट्रक हम ऐड कर रहे हैं। तो देखिए इस तरीके ये ट्रक आ जाएगा। इस ट्रक को गेम में लाने के लिए हमें लिंकिंग का प्रोसेस करना है। तो चलिए करते हैं लिंकिंग का प्रोसेस। तो गाइज लिंकिंग के प्रोसेस के लिए आपको जाना है mods में, अपडेट में, update dot R P F, common, data, और यहाँ पे आपको सर्च करना है D L C list dot X M L. तो इस पर मैं राइट क्लिक करूँगा और एडिट। तो गाइज यहाँ पर आपको एक लाइन ऐड करनी है। देखिए ये रही हमारी line, item D L C packs back slash flat bed three. तो देखिए आप देख सकते हो यहाँ पर ये फ्लैट बेड थ्री हमारे इस फोल्डर का नाम है। तो हमने ये लिंकिंग का प्रोसेस कर दिया यहाँ पर। तो ये हमारा लिंकिंग का प्रोसेस हो चुका है डन यहाँ पर। तो हमने इस ट्रक की एड ऑन फाइल्स को भी इंस्टॉल कर दिया और उनका लिंकिंग का प्रोसेस भी कर दिया है। तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर जो हमारी M T L flat bed का फोल्डर था उसमें हमने एड ऑन में गए थे हम, और यहाँ पे जी टी ए फाइव, यहाँ पे आपको दो फोल्डर मिलते हैं, स्क्रिप्ट्स और अपडेट। तो हमने अपडेट में गए थे हम X sixty four D L C packs, इस फ्लैट बेड थ्री की फाइल को हमने ड्रैग एंड ड्रॉप किया था और उसकी लिंकिंग का प्रोसेस किया था। तो यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट्स की फाइल भी मिलती है। तो देखिए आपको ये स्क्रिप्ट्स का फोल्डर मिलता है, तो इस स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में जाना है और ये फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट है। तो सिंपली यहाँ पे आना है आपको, देखिए जी टी ए फाइव में। तो यहाँ पर हमने स्क्रिप्ट्स का फोल्डर क्रिएट किया है स्टेप वन में। तो मैं जाऊँगा स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में और इस फाइल को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। तो ये देखिए हमारी फ्लैट बेड की फाइल आ गई यहाँ पर। तो ये स्क्रिप्ट्स की फाइल आ गई इस ट्रक की। तो हमें और एक स्क्रिप्ट ऐड करनी है जो कि फ्लैट बेड को वर्क करने में हेल्प करती है, तो वो हम लास्ट में ऐड करने वाले। तो गाइज यहाँ पर हमने हमारे M T L flat bed truck को सक्सेसफुली कर दिया है इंस्टॉल। तो गाइज चलिए इंस्टॉल करते हैं हमारा Freightliner ट्रक को। तो गाइज आपको ये Freightliner M two flat bed ये फोल्डर मिलेगा, तो उसमें जाना है आपको। तो देखिए यहाँ पर देखिए फ्लैट बेड एम टू, देखिए ये फोल्डर है। तो गाइज अभी आपको जाना है mods में, अपडेट में, X sixty four D L C packs. तो डी एल सी पैक्स में हम ये फ्लैट बेड एम टू को करेंगे ड्रैग एंड ड्रॉप। तो हमारी ये ट्रक की फाइल आ गई यहाँ पर। तो ये हमारा ट्रक है।
देखिए तो ये रहा हमारा Freightliner फ्लैट बेड। देखिए तो इसे भी हम करने वाले ऐड हमारी गेम में। तो हमने इस फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, हमने फाइल को ऐड कर दिया। अभी हमें करना है लिंकिंग का प्रोसेस। तो लिंकिंग के प्रोसेस के लिए आपको जाना है mods में, अपडेट में, update dot R P F, common data. तो गाइज यहाँ पे आपको सर्च करना है D L C list dot X M L. तो इस पर मैं राइट क्लिक करूँगा, एडिट, और देखिए ये एक लाइन ऐड करूँगा मैं। तो जैसे हमने ये पहले ट्रक की लाइन ऐड की थी वैसे हमने ये दूसरी ट्रक की भी लाइन को ऐड कर दिया है। तो item D L C packs flat bed M two, तो देखिए ये हमारा फ्लैट बेड एम टू का फोल्डर है। तो देखिए ये ऐड कर दिया हमने, तो इसे हम कर देंगे सेव। तो गाइज यहाँ पर हमने ट्रक के एड ऑन फाइल्स को ऐड कर दिया और उनकी लिंकिंग का प्रोसेस भी कर दिया है। यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट्स की फाइल मिलती है इस ट्रक की, तो आपको जाना है स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में और देखिए ये फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट है। तो देखिए व्हीकल में यहाँ पर flat bed M two dot X M L ये फाइल मिलती है। जैसे कि हमने देखिए स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में यहाँ पे फ्लैट बेड हमने पहले वाले फ्लैट बेड की फाइल को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप किया था। तो देख सकते हो आप व्हीकल्स में फ्लैट बेड थ्री। तो जैसे मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा तो ये भी हमारा फ्लैट बेड की फाइल आ जाएगी। तो देखिए मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, तो ये हमने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर तो देखिए तो इसमें आपको व्हीकल्स में ये तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी ये flat bed M two dot X M L file भी आ गई है। तो गाइज यहाँ पर हमने हमारा Freightliner M two flat bed को भी कर दिया इंस्टॉल। तो हमने M T L flat bed और Freightliner M two flat bed इन दोनों भी एड ऑन्स को कर दिया इंस्टॉल। उसके बाद में हमने उनका लिंकिंग का प्रोसेस भी कर दिया है और उनकी जो स्क्रिप्ट्स थी उनको भी हमने स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में कॉपी पेस्ट कर दिया है। तो हमने दोनों ट्रक को सक्सेसफुली इंस्टॉल कर दिया है। अभी हमारा जो फाइनल मेन काम है वो है फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट को इंस्टॉल करना। तो गाइज यहाँ पर हमारी स्टेप थ्री हो चुकी है डन। अभी हमारी फाइनल स्टेप है जहाँ पर हम फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट को करने वाले इंस्टॉल। तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर ये रही हमारी फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपको इस फोल्डर में करना है क्लिक। तो ये रही हमारी फ्लैट बेड की स्क्रिप्ट्स। तो देखिए ये फोल्डर है हमारा फ्लैट बेड का, तो इसमें vehicles, config dot I N I ये सारी फाइल्स हैं। तो उसके लिए आपको जाना है स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में और देखिए हमारे फ्लैट बेड पहले से प्रेजेंट है, व्हीकल्स और ये दोनों फाइल्स हैं। तो इसमें ये सारी फाइल्स ऐड होने वाली है। तो देखिए ये स्क्रिप्ट्स का फोल्डर है, तो इन सारी फाइल्स को यहाँ पे मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पे करूँगा पेस्ट। तो हमने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है। तो देख सकते हो आप ये dot I N I file आ गई यहाँ पर। और देखिए आप इसे डिलीट भी कर सकते हो। देखिए feel free to delete this, तो इसे मैं डिलीट कर दूंगा। तो देखिए तो गाइज हमने इन स्क्रिप्ट्स को भी कर दिया इंस्टॉल्ड हमारे स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में। तो हमने ये मॉड Installation का प्रोसेस सक्सेसफुली कर दिया है डन। तो गाइज चलिए जाते हैं गेम में और यूज़ करते हैं हमारे इन दोनों भी फ्लैट बेड ट्रक्स को। तो गाइज सबसे पहले हम हमारा जो M T L flat bed है उसे हम स्पॉन करने वाले हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए मेन्यू ट्रेनर। तो मैं एफ एट प्रेस करूंगा। तो, तो यहाँ पर हम जाएंगे व्हीकल ऑप्शंस में, व्हीकल स्पॉनर में, यहाँ पे आपको लास्ट में जाना है इनपुट मॉडल। तो हमारे M T L flat bed को स्पॉन करने के लिए हमें टाइप करना है फ्लैट बेड थ्री। तो देखिए F L A T flat B D three. तो देखिए हमारे ये फ्लैट बेड आ गया। तो देखिए तो इस तरीके का हमारे ट्रक आ गया। तो गाइज देखिए यहाँ पर आपको कंट्रोल्स दिखाई देंगे। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट कंट्रोल से देखिए, तो देखिए अगर मैं लेफ्ट कंट्रोल यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ तो हमारा ये जो फ्लैट बेड है वो डाउन आ रहा है। तो देखिए तो ये डाउन करके हम हमारी व्हीकल को यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। तो ये देखिए ये डाउन चला आएगा। तो देखिए यहाँ पर एक मार्क बन गया, आप देख सकते हो। आपकी व्हीकल को आपको उस मार्क पर लेके जाना है। तो देखिए तो ये मार्क आ रहा है यानी कि आपकी स्क्रिप्ट परफेक्टली वर्क कर रही है। तो अगर मार्क नहीं आ रहा है तो आपकी स्क्रिप्ट परफेक्टली वर्क नहीं कर रही है। तो देखिए देखो भाई अब भी हमें उड़ा देता हूँ। देखिए हम कार में आ गए। तो जैसे ही देखिए मैं ये मार्क पर आ जाऊँगा तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा press X to load buffalo. तो देखिए हमारी कार को हमें लोड करना है तो मैं एक्स प्रेस करूँगा। तो देखिए तो यहाँ पर पूरा एक एनिमेशन यहाँ पर आ जाएगा। देखिए तो देखिए टो विंच आ गई यहाँ पर। तो आपकी कार को यहाँ पर देखिए हम टो कर सकते हैं। तो देखिए अगेन मैंने एक्स प्रेस किया है क्योंकि एक्स प्रेस करते ही माउस आ जाता है। तो देखिए आपकी कार यहाँ पर ऑटो टो हो जाएगी। देखिए ऊपर चली जाएगी फ्लैट बेड पर। देखिए इस तरीके से। तो देखिए हमारी कार यहाँ पर जा रही है। तो यहाँ पर हमारी कार अटैच हो गई है। क्या है रे भाई, ओ मैडम, लो भाई ठोको, सबको ठोको। तो देखिए गाइस आपकी ये कार यहाँ पे अटैच हो चुकी है। अगर आपको इसे अनलोड करना है तो एक्स प्रेस करना है अगेन। तो देखिए मैं जाऊंगा ट्रक में यहाँ पर और देखिए यहाँ पर मैं शिफ्ट प्रेस करूँगा। शिफ्ट प्रेस करते ही आपका जो फ्लैट बोर्ड है वो ऊपर आ जाएगा। और देखिए इस तरह के हम हमारी कार को ऊपर टो कर रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से देखिए हम यहाँ पे शिफ्ट होल्ड किए हमने, शिफ्ट को प्रेस करके, और देखिए हमारी फ्लैट बोर्ड आ गई। तो व्हीकल परफेक्टली अटैच्ड है तो ये गिरेगी नहीं अगर आप इसे टो करके लेके जा रहे हो तो। तो देखिए तो ये परफेक्टली वर्क कर रही है हमारी स्क्रिप्ट। तो देखिए इस तरीके से ये वर्क कर रही है। देखिए टर्न्स पे भी ये परफेक्टली वर्क कर रही है। तो गाइस चलिए अभी हम देखेंगे हम अनलोड कैसे कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आ गए। तो अभी हम अनलोड करने वाले हैं हमारी कार को। तो मैं कंट्रोल होल्ड करके रखूँगा। तो देखिए कंट्रोल होल्ड करते ही तो हमारा जो फ्लैट बोर्ड है वो नीचे आ रहा है, कंट्रोल होल्ड करते ही देखिए। और देखिए और ये डन। चलिए बाहर आएंगे हम, तो हम कार के पास में जाएंगे। देखिए हमें ऑप्शन आ रहा है एक्स, तो मैं एक्स प्रेस करूँगा तो देखिए हमारी कार यहाँ पे अनलोड हो चुकी है। तो देखिए और ये हम बाहर आ गए। अगेन देखिए एक्स से माउस आ रहा है मेरा। तो देखिए अगेन आपकी व्हीकल वहाँ पे अटैच थी, इसके लिए आपको ये मार्क नहीं आया। तो अभी हमने व्हीकल को डिटैच कर दिया है, अनलोड कर दिया है, तो आपको ये अगेन मार्क आ रहा है और आप इस व्हीकल को अगेन एक्स करके लोड कर सकते हो। तो चलिए गाइज अभी हम हमारे दूसरे ट्रक को करने वाले स्पॉन। तो हमारे Freightliner को स्पॉन करने के लिए आपको जाना है एफ एट, यहाँ पर व्हीकल ऑप्शंस में, व्हीकल स्पूनर में। भाई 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 ये तो डायरेक्टली भाई ठोक के जा रहे हैं। ओहो भाई, तो ये तो ऊपर से चले गए। तो यहाँ पर जाएंगे इनपुट मॉडल में और आपको टाइप करना है flat F L A T B D bed M two. तो देखिए हमारे दूसरा देखिए ट्रक आ गया है। तो देखिए इस तरीके का आपको ट्रक मिलता है। तो यहाँ पर सेम है, आपको यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करना है। देखिए यहाँ पर आपको कंट्रोल प्रेस करना है तो हमारे ये फ्लैट बोर्ड नीचे आ जाएगा। देखिए ये ट्रक का डिज़ाइन मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। तो देखिए हमारे ये मार्क आ गया है, वहाँ पर मार्क अपीयर हो रहा है, यानी कि आपकी स्क्रिप्ट परफेक्टली वर्क कर रही है। वो देखो वो ड्राइवर को समझ नहीं रहा, कार है लेकिन भाई ठोक के जाना है, वो देखो। तो देखिए हमारे कम्प्लीटली आ गया है हमारा फ्लैट बेड। तो मैं एफ प्रेस करूँगा। तो हम कोई भी कार को स्पॉन करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम बढ़िया सी कार को स्पॉन, तो देखिए जैसे कि मैंने आपको कहा था ये फ्लिकर इशू आता है अगर आप ये दोनों ट्रक को साथ में इंस्टॉल करोगे। तो देखिए आप इस लोकेशन पर जाते ही ये वैनिश हो रहा है, तो शो हाइड हो रहा है। तो इसके लिए आप दोनों में से एक ट्रक को इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आप साथ में इंस्टॉल करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन इस तरीके का इशू आपको आएगा। तो मैं F eight vehicle options vehicle spawner में जाऊंगा। तो देखिए ये सुपर कार को हमने यहाँ पर स्पॉन कर दिया। तो देखिए मैं इस लोकेशन पर जाऊंगा तो यहाँ पर देखिए हमें मार्क दिखाई नहीं दे रहा है। देखिए तो इस तरीके का एरर आपको आ सकता है यहाँ पर। तो जब आप ये दोनों ट्रक को साथ में इंस्टॉल करते हो तो ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। अगर आप एक एक करके आप एक ट्रक को इंस्टॉल करेंगे तो ऐसा प्रॉब्लम आपको बिल्कुल नहीं आएगा। तो देखिए अभी ये देखिए अभी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, तो मैं एक्स प्रेस करूँगा और देखिए हम ये भी स्क्रिप्ट हमारी वर्क कर रही है। तो देखिए यहाँ पर भी हमारी टो विंच आ गई है और हमारी कार देखिए यहाँ पे tow हो रही है। तो देखिए ये कार भी हमारी tow हो रही है यहाँ पर।
देखिए बढ़िया स्क्रिप्ट है भाई। तो चलिए हम ट्रक में बैठेंगे। यहाँ पर मैं शिफ्ट प्रेस करूँगा और देखिए ऊपर आ जाएगी हमारी कार। देखिए यहाँ पे शिफ्ट को होल्ड करना है आपको और ये कम्प्लीटली आ गई है। तो हमारी कार देखिए अटैच हो चुकी है। मैं ई प्रेस करूँगा तो इस तरीके से आप अपनी कार को tow कर सकते हो। तो काफ़ी बढ़िया स्क्रिप्ट है गाइस। तो अगर आप अपनी स्टोरीज बना रहे हो तो उसमें आप ये ट्रक को यूज़ कर सकते हो। तो ये ऑल वर्जन्स पर वर्क करता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका पेड हो या क्रैक्ड हो सब पर ये वर्क करेगा। तो गाइज अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हाँ, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। हम ऐसी मज़ेदार वीडियोज़ लाते रहेंगे। गाइज मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।